हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे TTML Tata tele services Maharashtra limited share के बारे में। इस शेयर के बारे में भी लगातार डाउट्स आ रहे हैं, क्वेश्चन आ रहे हैं कि इस शेयर में इतनी भयंकर गिरावट हमें क्यों देखने को मिल रही है। अगर आज की मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो आज भी शेयर में हमें लोअर सर्किट देखने को मिला है। पिछले पाँच दिन से आप देख सकते हैं लगातार लोअर सर्किट में ये कंपनी चल रही है और कंपनी जो है मीन्स पाँच दिन में लगभग 18% की गिरावट इसमें आ चुकी है। 189 का हाई लगाकर आज कंपनी जो है 154 पर बंद हुई है। तो दोस्तों, अब जो है वही रिटेल इन्वेस्टर्स के मन में जो डर है वो स्टार्ट हो चुका है। जो ऑपरेटर्स हैं वो अपना गेम उन्होंने स्टार्ट कर दिया है। अब ये जो है ऑपरेटर्स जो है काफ़ी इसमें स्टॉक में पहले ही काफ़ी एक्टिव थे। इससे पहले भी आप मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं, तीन से चार वीडियोस मैंने TTML पर बनाई हैं और उन, उन वीडियोस में मैंने साफ-साफ बोला था कि इस शेयर में जब गिरावट आएगी तो इतनी भयंकर आएगी कि आप लोग जो है परेशान हो जाओगे। और अब वही चीज़ इस शेयर में होना शुरू हो चुकी है। बट वही बात है दोस्तों, आप जो लोग हैं आपको अच्छी अच्छी बातें ही किसी भी शेयर की सुनने को अच्छी लगती हैं। अगर आपको कोई भी अच्छी टारगेट्स दे देता है, अच्छी चीज़ें बता देता है कि ये शेयर यहाँ से 300 हो जाएगा, 500 हो जाएगा, तो आप लोग को वो अच्छा लगने लग जाता है। बट आप रियलिटी जो स्टॉक की होती है उसको आप जानना नहीं चाहते हो और आप ये सोचते हो कि पैसा तो बस अपने आप ही बनता जाएगा, आप खरीद लो तेज़ी में, आप बाय कर लो, आप चलती ट्रेन में ट्रेन को पकड़ लो, आपका पैसा अपने आप बन जाएगा। दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। ये ऑपरेटर जो लोग होते हैं ये बहुत ही खतरनाक वर्ड मैं इनके लिए बोलना चाहूँगा, ये बड़े खतरनाक लोग होते हैं। ये जो हम जैसे रिटेल इन्वेस्टर होते हैं इन लोगों को ये भोला बनाकर लूटते हैं। और इसका एग्जाम्पल अभी आपके सामने ये दिख ही रहा होगा कि लगातार पाँच दिन से गिरावट हो रही है। और मैं दोबारा, मैंने कितनी बार आप लोगों को ये बोल चुका हूँ कि प्लीज़ आप लोग अपनी कैपिटल को सेव कर लें। आज मेरे पास एक मैसेज आया जिसमें मेरे को बोला गया कि मैंने सर 188, 189 के लेवल पर इस स्टॉक में एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं। तो दोस्तों, क्या उस आदमी से बड़ा कोई मूर्ख आपको देखने को मिलेगा कि जिस शेयर में फंडामेंटली इतनी प्रॉब्लम्स हैं जो पिछले 40 में से उनतालीस क्वार्टर जो कंपनी लॉस में चल रही है और जिसमें लगातार ऑपरेटर एक्टिव हो चुके हैं, और आज उस कंपनी में जो वो शख्स है उसने इस होप में कि ये 189 से 300 या 400 हो जाएगा, एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए और आज वो रो रहा है कि शेयर जो है वो 154 पर आ चुका है। तो दोस्तों, क्या आप लोग भी ऐसी ही मार्केट में लूटने आए हो या आप कुछ इस बाज़ार में कमाने आए हो? दोस्तों, मेरा जो चैनल है, मैं यहाँ कोई फ्रॉडबाजी या गलतफहमी वाली न्यूज़ देना ना मैं चाहता हूँ और ना ही मेरे को ये चीज़ें पसंद है। मैं नहीं चाहता कि कोई भी आप लोगों को लूटे। मैं अपना व्यू रखता हूँ जो मुझे पर्सनली लगता है। मैं कभी, आपने बहुत लोग देखे होंगे जो बोलते हैं कि आप इसको यहाँ से बाय कर लो, ये ये कर देगा, वो कर देगा, लेकिन वो उनकी अपनी स्टडी है। मेरा अपना मानना है, मैं लगातार आपको समझा रहा हूँ कि इस स्टॉक से थोड़ा दूर रहें। फ्रेश एंट्री के लिए तो मैंने बिल्कुल मना किया था, आप मेरी चैनल पर वीडियो देख सकते हो, लेकिन वो जो शख्स है उसने 189 के लेवल पर फ्रेश एंट्री ले ली और आज वो रो रहा है। इसी तरह है दोस्तों, मैं इस वीडियो में भी अब जो वो लोग पूछ रहे हैं कि इसमें गिरावट कितनी हो सकती है, तो दोस्तों इसका कुछ नहीं पता। मेरे हिसाब से तो 120, 130 का लेवल आराम से लोअर मारेगा, मार सकता है, होने को कुछ भी हो सकता है, क्या पता कल दो कब कल से दोबारा अपर सर्किट में चालू हो जाए। लेकिन मुझे जो लगता है मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, 130, 120 के लेवल तक ये आराम से चला नीचे आएगा, उसके बाद कुछ टाइम कंसोलिडेट हो सकता है, उसके बाद शायद अपर मीन्स ये भी क्यों क्यों यहाँ से मतलब 120-30 से ये ऊपर जाएगा, ये भी सिर्फ जो इस कंपनी में जो टाटा का नाम इस कंपनी के साथ ऐड है, और आप सभी को पता है कि जो टाटा ग्रुप है, जो टाटा सन्स हैं, वो इस कंपनी की लगातार हेल्प कर रहे हैं। पिछले साल 2020 में साढ़े अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए इसमें इन्वेस्ट किए थे, उससे पहले भी छियालीस हज़ार करोड़ रुपए इसमें इन्वेस्ट किए हैं। इसके अलावा ये जो कंपनी है टाटा ने इसमें टाटा टेली बिजनेस सर्विसेज को लॉन्च किया था। टाटा इससे जो स्मार्ट इंटरनेट है वो लॉन्च करने की घोषणा कर रहा है। इससे हाई स्पीड इंटरनेट, सुरक्षित जो कनेक्शन है, साइबर अटैक, इन चीज़ों के ऊपर जो टाटा टेली सर्विसेज है ये काम कर रही है। मीन्स टाटा जो ग्रुप है उसका ये एम है कि वो इंडिया के अंदर जो ये सर्विसेज हैं इनको बहुत कम कीमत पर लॉन्च करना चाहता है, और ये उनकी एक बड़ी अच्छी पहल भी टाटा सर्विसेज के थ्रू चल रही है। बट दोस्तों, ये चीज़ें लॉन्ग टर्म में काम करेंगी। आप अगर ये सोचते हो कि चलो इसने टाटा ने ये बोल दिया कि हम ये करेंगे, लेकिन होंगी ज़रूर ये चीज़ें। टाटा का मतलब सबको पता है, ट्रस्ट है, बट ये चीज़ें लॉन्ग टर्म में होंगी। आप लोग ये सोच लेते हो आज न्यूज आई तो कल मैं पैसा लगा दूं, परसों मेरा पैसा डबल या ट्रिपल। दोस्तों ऐसा नहीं होता है। टाटा के और शेयर उठा लो, टाटा मोटर उठा लो, टाटा पावर उठा लो, कंपनियां बनेंगी मल्टी बैगर, सबको पता है आने वाला टाइम इलेक्ट्रिक व्हीकल का है। लेकिन एक कंडीशन भी है, दस साल देने पड़ेंगे। इसी तरह TTML में भी है, आपको इस कंपनी को टाइम देना पड़ेगा। आने वाले क्वार्टर्स, जो अगला क्वार्टर आएगा उसके रिजल्ट देखना, उस आने वाले रिजल्ट्स में अगर कंपनी परफॉर्म करती है तब आप इसमें इन्वेस्टमेंट की सोच सकते हो। बट अगर आप अंधाधुंध हवा में तीर मारोगे तो उससे चीज़ें से कुछ नहीं होना है। 180 लेवल मीन्स हायर लेवल पर बाय कर लिया, आप रो रहे हैं, रोते रहो भाई, कुछ नहीं होने वाला, ऐसे ही लूटोगे। अगर आज की बात करें, अगर मैं आपको दिखाऊं आज क्या है, साढ़े तेरह लाख क्वांटिटी ट्रेड हुई है शेयर में, फिर भी शेयर में लोअर सर्किट लग गया। हाई आपको पता ही है 189, 20 दिसंबर को अचीव किया, तीन दिन से लगातार लोअर सर्किट। कल भी क्या पता, कल भी लोअर लगाएंगे, हो सकता है ऑपरेटर हैं कल अपर सर्किट लगा दें, लगातार दो दिन अपर सर्किट लगा दें, फिर दोबारा लोअर सर्किट लगाएंगे। फंस कौन रहा है भाई, फंस आप लोग रहे हो, आप समझना ही नहीं चाहते, आप अंधाधुंध किसी ने बोल दिया पैसे लगा दो भाई, मेरे को बड़ा मतलब जो ये हुआ है 189 के लेवल पर जिस बंदे ने एक लाख इन्वेस्ट किया है उससे बड़ा गुस्सा भी आ रहा है और उससे बड़ा मीन्स बैड भी फील हो रहा है कि आप बिना किसी स्टडी के किसी भी शेयर में इतने पैसे लगा कैसे देते हो। तो भाई मेरा आप सभी को एक पर्सनली भाई वाला अगर मैं एडवाइस दूं तो प्लीज़ अगर इस शेयर में कल या ट्रेडिंग या मंडे को ट्रेडिंग होती है, अगर ये लोअर सर्किट से बाहर आता है तो प्लीज़ आप लोग अपनी कैपिटल पहले सेव कर लें, जो आपने कैपिटल लगाई है उसको सेव कर लें। फ्रेश एंट्री तो भूल ही जाओ, फ्रेश एंट्री सोचना ही नहीं है। लेकिन जो लोग मीन्स प्रॉफिट में बैठे हैं वो कम से कम अपनी कैपिटल सेव कर लें, और जो लोग हायर लेवल पर जिन्होंने खरीद लिया वो तो अब वेट ही कर सकते हैं, इसके अलावा उनके पास कोई और चारा नहीं है। तो दोस्तों ये इस वीडियो में मुझे आपको अपडेट देनी थी कि जो टाटा टेली जो ये TTML है शेयर है, मेरे हिसाब से 120-30 के लेवल तक आराम से नीचे आ सकता है। उसके बाद अगर ऑपरेटर लोग एक्टिव दोबारा हो जाते हैं तो इसमें कुछ आगे गेम हो सकती है। आगे अगर इसमें मूवमेंट आएगी, तेज़ी आएगी, तो उसके पीछे अगर कंपनी कुछ बिग प्लान अनाउंस करती है तब आ सकती है। और जो अगले क्वार्टर्स के रिजल्ट्स हैं वो देखने लायक होंगे कि क्या कंपनी लॉस से प्रॉफिट जनरेट करेगी, तभी इस कंपनी में आगे जाके हमें कुछ अच्छा बड़ा देखने को मिल सकता है, तभी ये कंपनी 200 के लेवल पर जा सकती है। बट अभी तो इसमें ऑपरेटर गेम आपको देखना पड़ेगा, डेली इसमें ऑपरेटर एक्टिविटीज़ ही चलेंगी। तो दोस्तों ये था आज की वीडियो में TTML जो शेयर के बारे में लगातार न्यूज़ मैसेजेस आ रहे थे, इस पर वीडियो बनाएं। तो ये मेरा व्यू था, हर इंसान का अपनी स्टडी है, अपने व्यू हैं। कुछ लोग आज भी यही बोल रहे हैं कि कल से अपर सर्किट शुरू हो जाए, शायद हो भी जाए, मुझे भी नहीं पता। बट मुझे जो लगता है मैंने आपको इस वीडियो में बताया 120-30 का लेवल मेरे हिसाब से, अगर उसके बाद शायद अपवर्ड मूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है। मेनली मैं रिजल्ट मैं वेट करूँगा क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स का। अगर रिजल्ट्स अच्छे आते हैं और कंपनी की कमेंट्री, जो कंपनी लगातार ये बोल रही है कि 2022 में हम अच्छा कर लेंगे और एक्सपर्ट्स को भी लग रहा है कि ये कंपनी 2022 में इम्प्रूव कर सकती है, उसके बाद ही मैं इस कंपनी में अच्छा खासा अमाउंट लगाने की सोचूंगा। तो दोस्तों ये मेरा पर्सनल व्यू था, आपको जो व्यू हो वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर मेरा व्यू आपको गलत लगे तो वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।